Positive atheism Hindi channel प्रेक्षकों को स्वागत। आज के एपिसोड में गोराजी को कालेज में नौकरी से बर्तरफ करने के संघटना के बारे में बताऊंगी। 1933 में अप्रैल का महीना था। हम अक्सर प्रिंसिपल के घर जाया करते थे। उस दिन शनिवार था। शाम को मैं और गोरा जी प्रिंसिपल के घर गए थे। वहाँ भी उन्होंने किसी भी तरह की सूचना भी हमें नहीं दी। परंतु सोमवार के दिन सुबह घर को गोरा जी को नौकरी से बर्तरफ करते हुए पत्र प्राप्त हुआ। हमने इसके ऊपर चर्चा की कि आगे क्या करना है, क्योंकि हमारे पास ज़मीन, जायदाद, पैसे कुछ नहीं हैं और हमारे तीन बच्चे हैं। जो भी पैसा हम लोगों को मिलता हम सामाजिक कार्यक्रमों और छात्रों की सहायता के लिए खर्च कर देते थे और हमारे बैंक में भी कोई जमा पूंजी नहीं थी। हमने जिन सिद्धांतों को माना उनको साथ लेकर चलना है। समस्याएं आने पर उनके सामने हम झुक नहीं सकते थे, इसलिए हम बिल्कुल निराशा नहीं हुए। हमने यह नहीं सोचा था कि बात यहाँ तक आएगी, लेकिन हमें इस बात का अंदाज़ा था कि हमें आगे चलकर समस्या होगी। आने वाली समस्या का सामना करने के लिए मैं और गोरा जी मानसिक रूप से तैयार थे और हमने सोचा कि इस परिस्थिति का सामना हम हिम्मत के साथ हटकर करेंगे। पूरे काकीनाडा में गोरा जी के बर्तरफ की बात फैल गई। किसी को भी इस बात का अंदाजा भी नहीं था। गोरा जी के डिसमिस करने की बात सुनकर सब लोग आश्चर्यचकित हो गए। कुछ लोगों को बहुत गुस्सा भी आया। कुछ लोग नास्तिकता स्वीकार न करने के बावजूद भी गोरा जी को एक शिक्षक, वैज्ञानिक और एक समाज सुधारक के रूप में समाज में गौरव था। काकीनाडा में ब्रह्म समाज के प्रभाव के कारण विभिन्न विचारों के प्रति सहन, तार्किक जिज्ञासा सामान्य जन में उत्पन्न होने लगी। इसलिए गोरा जी को डिसमिस करने के बाद प्रिंसिपल का विरोध और गोरा जी के प्रति सहानुभूति स्पष्ट दिखाई देने लगी। कुछ दोस्तों ने उस समय के यूनिवर्सिटी के vice chancellor doctor Sarvepalli Radhakrishnan ji से अपील करने की सलाह भी दी। इस पर गोरा जी ने यह प्रश्न किया कि नास्तिकता व्यक्ति की स्वतंत्रता से जुड़ी हुई है। जब विद्यालय में ही भाव स्वतंत्रता ना हो तो आगे चलकर वह भाव दासता की ओर अग्रसर होगी। नास्तिक के रूप में अगर मुझे भाव स्वतंत्रता ना हो तो आस्तिकों वह स्वतंत्रता कैसे मिल पाएगी? गोरा जी अपने इन विचारों को वाइस चांसलर तक ले गए। इसी बीच आर्थिक रूप से स्थिर होने के लिए गोरा जी ने अपने पूर्व छात्रों से आंध्रा ट्यूटोरियल कॉलेज की शुरुआत की। मुप्पड़ी भास्कर राव जी इंटरमीडिएट बीएससी तक गोरा जी के शिष्य थे।
उन्हें अच्छी नौकरी प्राप्त करने के अवसर मिलने के बावजूद भी उन सबको छोड़कर इस ट्यूटोरियल को चलाने में गोरा जी के साथ रहे। इस कॉलेज में सोशलिस्ट प्रयोग किया गया। गोरा जी व भास्कर राव जी के अलावा दस और अध्यापक इस कॉलेज में काम करते थे। छात्रों से वसूली हुई फीस द्वारा प्राप्त रकम में घर का किराया इत्यादि खर्च जाने पर बचे हुए रकम को बारह अध्यापक समान रूप से बांट लेंगे, इसका निर्णय लिया गया। ट्यूटोरियल कॉलेज में कोई चपरासी नहीं रहेगा। अध्यापकों में ही दो के हिसाब से जिम्मेदारी लेकर स्कूल को साफ करना, पानी भरना, बेंच रखना, घंटी बजाना आदि काम संभालते थे। उन दिनों इस तरह बंटवारा करने पर एक एक को दस रुपये से ज़्यादा नहीं मिलते थे। कॉलेज के प्रारंभ में ही यह निर्णय लिया गया था कि यहाँ काम करने वाले बाहर कभी भी कहीं भी काम नहीं करेंगे। इसलिए दुर्गाबाई माँ ट्यूटोरियल कॉलेज आकर अपनी पढ़ाई जारी करनी पड़ी। दुर्गाबाई माँ छात्र होने के बावजूद भी कॉलेज को चलाने में महत्वपूर्ण सलाह दिया करती थी। इस तरह का प्रयोग लोगों को आकर्षित करने लगा। इस तरह के छोटे छोटे प्रयोग लैबोरेटरी प्रयोगों के रूप में ही देखे जा सकता है। इससे बड़े परिणाम की आशा नहीं की जानी चाहिए। इस तरह का प्रयोग उन दिनों काकीनाडा के छात्रों और युवाओं में सोचने की शक्ति और सोशलिस्ट भावनाएं और सामूहिक जीवन के प्रति नई सोच पैदा करने वाली बनी। उधर आंध्र विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर राधाकृष्णन गोराजी की बात को स्वीकार करते हुए नास्तिक भावनाएं होने के कारण किसी भी व्यक्ति को महाविद्यालय से बाहर नहीं निकाला जा सकता कहते हुए अपना निर्णय व्यक्त किया। इस निर्णय के अनुसार गोराजी को वापस कॉलेज में लेने की आवश्यकता पड़ गई। बंदर के हिंदू महाविद्यालय के प्रिंसिपल श्री काजा शिवरामकृष्णराव जी को गोराजी के प्रति विशेष अभिमान था। इस निर्णय के अनुसार गोराजी को वापस कॉलेज में लेने की आवश्यकता पड़ गई। बंदर के हिंदू महाविद्यालय के प्रिंसिपल श्री काजा शिवरामकृष्णराव जी को गोराजी के प्रति विशेष अभिमान था। गोराजी के अभ्युदय भावनाएं उनको आकर्षित करने लगी और उन्होंने गोराजी को सराहा। बंदर के हिंदू महाविद्यालय में बॉटनी का विभाग न होने के बावजूद भी गोरा जी अगर आने के इच्छुक हैं तो मैं बॉटनी का विभाग प्रारंभ करूंगा कहते हुए उन्होंने अपनी इच्छा राधा कृष्णा जी को बताया। राधा कृष्णा जी ने भी गोरा जी को बंदर जाने की सलाह दी। 1934 शैक्षिक सत्र प्रारंभ के समय बंदर हिंदू महाविद्यालय में बॉटनी विभाग का प्रारंभ और गोरा जी के उसमें प्रवेश का निर्णय लिया गया।
ट्यूटोरियल कॉलेज में जिन छात्रों ने प्रवेश लिया था 1934 अप्रैल में बनारस मैट्रिक के लिए भेजा। उसके बाद ट्यूटोरियल को बंद कर दिया गया। उस वर्ष हमें आर्थिक रूप से कुछ तकलीफों का सामना करना पड़ा। घर की नौकरानी को छुड़वाकर हम ही सभी काम संभालते थे। बच्चों को जोगम्मा जी बड़े प्यार से देखती थी। उसमें लवणम को जोगम्मा जी से अमित प्रेम था। तीन वर्ष के लवण को गाल पर एक छोटा सा फल जैसा बना और वह इतना खतरनाक ना होने के बावजूद भी डॉक्टरों ने ऑपरेशन करके उसे हटाने की सलाह दी। ऑपरेशन की पूरी जिम्मेदारी हमारे सास ससुर और जोगम्मा जी ने लिया। उन दिनों ऑपरेशन करना मतलब हफ्तों तक पट्टी बंधवानी पड़ती थी, इसलिए लड़के को हर रोज अस्पताल ले जाना और पट्टी बनवाने की जिम्मेदारी जोगम्मा जी ने ली थी। हर रोज सुबह लवणम को स्नान करवाकर दूध पिलाकर बैलगाड़ी पर पाँच मील की दूरी पर के अस्पताल को ले जाया करते थे। रास्ते में बच्चे के लिए दूध और बिस्किट ले जाते थे। हर रोज अस्पताल जाने आने में कम से कम चार घंटे लगते थे। इस तरह करने में जोगम्मा जी को बड़ी खुशी और संस्कृति होती थी। उन्हें खुश देखकर हम लोगों को भी बड़ी खुशी होती थी। इससे हम सब में और करीबी रिश्ता बढ़ने लगा। 1934 में मैं फिर से प्रसव के लिए विजयनगरम गई। तब तक गोरा जी बंदर जाना और वहाँ के हिंदू कालेज में बॉटनी का विभाग प्रारंभ करने के लिए आवश्यक तैयारियों में जुटे हुए थे। दुर्गाबाई माँ फर्स्ट क्लास से केवल छः अंकों की कमी से हाई सेकेंडरी क्लास में बनारस मैट्रिक पास करके बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में इंटरमीडिएट पढ़ने का निर्णय उन्होंने लिया। शिक्षा प्राप्त करने की उनकी दृढ़ता ने मुझे प्रभाव बहुत प्रभावित किया। आज़ादी की लड़ाई में भी उन्होंने इसी दृढ़ता के साथ प्रयास किया और वही दृढ़ता से वे पढ़ाई में भी आगे बढ़ी। काकीनाडा में बिताए छः साल हमारे जीवन की एक नई दिशा दिखाई। पारिवारिक संघर्ष, सामाजिक बहिष्कार, कॉलेज का संघर्ष, राष्ट्रीय आंदोलन से नज़दीकी परिचय, दो अलग अलग जीवन विधानों वाले मिलकर एक संयुक्त परिवार के रूप में जीवन व्यतीत करना, इन सबसे बढ़कर छात्र छात्राओं से सामाजिक पिछड़ी जाति के लोगों के साथ मिलना जुलना, धार्मिक प्रथाओं का विरोध करना, ये सब हम लोगों को नया अनुभव प्रदान किए। हमें इन सबसे बहुत ज्ञान मिला। ऐसा कहा जा सकता है कि जब यह प्रश्न उठता कि हमारे जीवन में किसको प्रधानता देनी चाहिए और किसको नहीं, तब आदर्श की ओर चलने की नींव काकीनाडा में पड़ी। अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।
Please download Samaram multi-channel app and watch your favorite channels from your mobile. App available on Google Play Store and subscribe to the channels.
For more videos, please subscribe to this channel Positive Atheism and activate the bell icon.